Welcome guys, फिर से आपका स्वागत है एक नई क्लास के साथ, और जिसमें यहाँ पर हम एग्रीकल्चर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे। तो क्लास को एक बार एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपको यहाँ पर कुछ नए क्वेश्चंस और कुछ इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस याद रखिएगा, याद होने को मिले और देखने को मिले। ठीक है, तो चलिए क्लास को स्टार्ट करेंगे। इससे पहले जो भी यहाँ पर नई स्टूडेंट है वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और पास के बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दे ताकि आने वाली जितनी भी क्लासेज है, जितनी भी वीडियोज़ आपको नोटिफिकेशन के साथ मिलते रहे। ठीक है, चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले याद रखिएगा, यहाँ पर पूछा गया है फलों को किस तापक्रम पर संशोधित किया जाता है। जब मतलब जो प्रोसेसिंग की जाती है तो उसके लिए जो टेम्परेचर रखा जाता है ये कितना रखा जाता है। तो वैसे यहाँ पर याद रखिएगा जो मार्क किया हुआ है ये गलत है, यहाँ पर सौ आएगा। यहाँ पर पूछा गया फलों के लिए, ठीक है। अगर सब्जियों के लिए पूछा जाता तो सब्जियों के लिए आपका जो होता राइट आंसर वो होता है, याद रखिए 121 डिग्री। लेकिन यहाँ पर पूछा गया फलों के लिए तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, 100 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान। ठीक है, करेक्शन को अच्छे से कर लेना इसको सही से। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे कि द्विवर्षीय फलन एक मुख्य ज्वलन समस्या है। अगर आप क्वेश्चन को समझ गए तो आप आसानी से इसका राइट आंसर बता सकते थे कि याद रखिएगा द्विवर्षीय फलन मतलब ऐसा कौन सा फल है जिसमें एक साल फल आते हैं, एक साल फल नहीं आते हैं, एक साल फल आते हैं, एक साल फल नहीं आते हैं। तो ये जो याद रखिएगा ये जो प्रॉब्लम होती है ये होती है आम में होती है। लेकिन इसके विपरीत अगर हम बात करें कि नियमित फल मतलब प्रति साल प्रति वर्ष जो फल देती है, आप सबसे बेस्ट एग्जांपल याद रख सकते हो आम्रपाली, जो कि एक बोनी वेराइटी है, बोनी वेराइटी है। और ये क्या होती है याद रखिए, नियमित फल देती है। क्या देती है? नियमित फल देती है। तो इसका भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे, यहाँ पर भी थोड़ा करेक्शन कर लेना, ये भी मिस्टेक है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि भैंस के दूध में औसतन वसा का प्रतिशत कितना होता है। तो औसतन अगर बात करेंगे भैंस का तो भैंस का होता है सेवन परसेंट, नोट दस परसेंट। ठीक है, इसको भी करेक्शन करना कि भैंस के दूध में औसतन वसा का प्रतिशत लगभग सेवन परसेंट माना गया है, क्योंकि आपको पता होगा कि सेवन पॉइंट थ्री याद रखिएगा भैंस का होता है, लेकिन अगर हम बात करते हैं सेवन पॉइंट एट तो सेवन पॉइंट एट होता है किसका होता है, भेड़ का होता है। मतलब वसा की मात्रा सबसे ज़्यादा किस में होती है, भेड़ में होती है सबसे ज़्यादा, और उससे कम होती है याद रखिएगा भैंस में होती है। ओके, यहाँ पर आपको बस ये याद रखना है कि क्वेश्चन का यहाँ पर बताया क्या जा रहा है। ठीक है, मार्क्स पर ध्यान मत देना। यहाँ पर इसका राइट आंसर था आम था, यहाँ पर इसका राइट आंसर है सेवन परसेंट है। अब यहाँ पर बात करेंगे कि लू से बचाव हेतु बाकी किस दिशा में टांटिया बांधते हैं। अब मतलब यहाँ पर पूछा गया है कि लू, लू का मतलब होता है गर्म हवाएं चलना, तो गर्म हवाओं को याद रखिए लू बोला जाता है। तो इनसे बचाव के लिए याद रखिए किस दिशा में टांटिया बांधते हैं, तो वो बांधते हैं पश्चिम दिशा में। ये यहाँ पर बिल्कुल राइट है कि याद रखिएगा जो दिशा ही होती है, मैं से एक कोष्टक के माध्यम से बता देता हूँ। तो याद रखिएगा इस दिशा में हम क्या करते हैं, ठीक है, इसे आप पश्चिम भी बोल सकते हो या फिर आप इसे बोल सकते हो याद रखिएगा पूरब से पश्चिम और उत्तर से दक्षिण, मतलब उत्तर से पश्चिम, उत्तर पश्चिम भी आपको देखने को मिल सकता है या फिर डायरेक्ट आपको पश्चिम दिशा में देखने को मिलेगा। तो याद रखना पश्चिम दिशा में क्या करते हैं, टाटिया बांधते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे, जिसमें आपको पूछा गया टमाटर सॉस या केचप बनाने के लिए उपयुक्त परिरक्षक कौन सा होता है। तो याद रखिए टमाटर क्या होता है, एक फल वाला फल होता है, सॉरी रंगीन फल होता है। क्या होता है टमाटर, क्या होता है, एक रंगीन फल होता है। और आपको बताया था याद देखिए जितने भी जो रंगीन फल है, मतलब जिनमें कलर पाया जाता है, टमाटर में तो लाल कलर होता है, जिससे कि किसका कारण होता है, मतलब लाइकोपीन के कारण होता है। लाइकोपीन का जो निर्माण होता है ये कितना होता है, इक्कीस से तेईस डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर सबसे ज़्यादा होता है। लेकिन यहाँ पर आपको पूछा गया टमाटर सॉस या केचप, तो टमाटर सॉस या केचप का याद रखिएगा टी एस एस होता है अट्ठारह से तीस परसेंट, नेक्टर का कितना होता है, नेक्टर का होता है दस परसेंट, जैम का कितना होता है सिक्सटी एट परसेंट, जेली का कितना होता है सिक्सटी फाइव परसेंट, कैंडी का कितना होता है टी एस एस, कैंडी का होता है याद रखिएगा सेवेंटी फाइव परसेंट। इसके अलावा कौन सा रह गया हमारा, बताइए कौन सा रह गया, मुरब्बा। तो मुरब्बा का होता है लगभग फोर्टी परसेंट। इस मुरब्बा का वैसे आप याद ना रखें, आप कैंडी का ज़रूर याद रखें। कैंडी का आपको एग्जाम में पूछा गया है सेवेंटी फाइव, जैम का आपको पूछा गया है सिक्सटी एट, जेली का आपको पूछा गया है सिक्सटी फाइव। इन तीनों का विशेष तौर पर ध्यान रखें, इनके ही आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, तो टमाटर केचप को संरक्षण करने के लिए, परिरक्षण करने के लिए सोडियम बेंजोइट की मात्रा ली जाती है। और सोडियम बेंजोइट में याद रखिएगा जो बेंजोइक अम्ल होता है, क्या बेंजोइक अम्ल होता है, ये बेंजोइक अम्ल ही याद रखिएगा इसको परिरक्षित करता है। क्या करता है, इसको परिरक्षित करने का कार्य करता है बेंजोइक अम्ल। इसी के विपरीत अगर बात करेंगे पोटेशियम मेटाबाइसल्फेट, जिसे हम बोलते हैं K two S two O seven, K two H two O seven, याद रखिए पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइड को ही हम केमिकल नाम है इसका, तो इसका याद रखिएगा, इसे शॉर्ट में हम बोल देते हैं K M S, potassium metabisulphite. ठीक है, वैसे इसका फॉर्मूला क्या होता है, K two S two O seven होता है। अब यहाँ पर आता है क्वेश्चन, याद रखिएगा कि इसमें ऐसा कौन सा पदार्थ है जो कि फलों को परिरक्षित करता है। तो यार इसमें, इसमें जो सल्फर डाइऑक्साइड जो गैस होती है ये करती है, मतलब जो परिरक्षण का कार्य करती है वो एस ओ टू गैस करती है। ठीक है, पूरा नहीं करता है, मतलब इसमें जो है एस ओ टू ये उसको परिरक्षित करती है। और बेंजोइक अम्ल में मतलब सोडियम बेंजोइट है, इसमें कौन सा करता है, बेंजोइक अम्ल करता है। ठीक है, के एम एस है, इसका प्रयोग मुख्यतः रंगहीन फल, मतलब जितने भी जो रंगहीन फल है, मतलब जिस पर कलर नहीं होता है, इसका एक आप अच्छा खासा एग्जाम्पल याद रख सकते हैं, नींबू वर्गीय फल। अब नींबू वर्गीय फल जितने भी है जिनसे याद रखिएगा कोई पेय पदार्थ है, कोई खाद्य पदार्थ अगर वो बनाई जा रहे हैं तो उनके परिरक्षण के लिए याद रखिए K M S potassium metabisulphite का ही प्रयोग किया जाएगा। पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइड का जो सल्फर डाइऑक्साइड है याद रखिएगा यही क्या करता है, परिरक्षण का काम करता है। और इनमें से सबसे प्रबल कौन सा होता है, वो सबसे प्रबल भी याद रखिएगा पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइड ही होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे। अब जिसमें आपको पूछा गया है निम्न में से किस खली में अधिक नाइट्रोजन पाई जाती है, तो अधिक नाइट्रोजन की अगर बात करूंगा तो मूंगफली की खली में होती है, और कुसुम, ठीक है। अब यहाँ पर आप कंफ्यूज भी हो सकते हो कि कुसुम में एक तो बिना छिली हुई है और एक छिली हुई है, ठीक है। कुसुम के मुख्यतः याद रखिए दो खलियाँ आपको देखने को मिलेगी और दोनों से आपको कंफ्यूज हो भी सकता है और वो एग्जाम में जानबूझ के ये क्वेश्चन डाल सकता है कि यहाँ पर आपको लिखा हुआ है बिना छिली हुई, ठीक है। अगर आपको कॉमन सा यहाँ पर देता, मान लीजिए इसको नहीं देता, डायरेक्ट अगर आपको पूछता कि कुसुम, ठीक है, तो आपका राइट आंसर यहाँ पर होता है याद रखिए सेवन पॉइंट थ्री, मतलब सेवन पॉइंट थ्री जो नाइट्रोजन होती है वो होती है होती है मूंगफली की खली में, लेकिन जो सेवन पॉइंट एट होती है ये किसमें होती है, कुसुम में होती है। और कुसुम भी कौन सी, जो कि छिली हुई होती है, ठीक है। छिली हुई में याद रखिएगा ज़्यादा परसेंट नाइट्रोजन पाया जाता है, लेकिन बिना छिली हुई में तो केवल फोर पॉइंट एट लगभग पाँच परसेंट ही पाई जाती है। तो यहाँ पर पूछा गया था बिना छिली हुई, तो ऐसी दृष्टि में आपका राइट आंसर होगा मूंगफली की खली, क्योंकि इसमें सेवन पॉइंट थ्री परसेंट पाया जाता है। लेकिन अगर आपको यहाँ पर डायरेक्ट पूछ लेता कि कुसुम, या फिर यहाँ पर लिख देता वो कि कुसुम छिली हुई, तो याद रखना अगर कुसुम छिली हुई आपको मिल जाए तो मूंगफली से ज़्यादा किसमें होती है, कुसुम, और वो भी छिली हुई कुसुम में होती है, ठीक है, याद रखना दोनों क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे कि यदि एक किसान अपने गेहूं के खेत में 92 केजी पर हेक्टेयर नाइट्रोजन देना चाहता है तो बताइए दो हेक्टेयर गेहूं के खेत में कितने यूरिया की आवश्यकता होगी। सबसे पहले ये याद रखिएगा कि 92 केजी नाइट्रोजन उसे देना है। एक किसान अपने गेहूं में क्या करना है, 92 केजी नाइट्रोजन देना है और दो हेक्टेयर यहाँ पर आपको क्या दे रखा है, क्षेत्रफल दे रखा है। अब इस क्वेश्चन को करने में अगर लगे तो ज़्यादा टाइम लगेगा, सो एक बार कर लेना, अगर नहीं आए तो कमेंट सेक्शन में बता देना, इसको दोबारा से हम क्लियर कर लेंगे, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पर आपको दे रखा है, एक बार कोशिश करना आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे जिसमें आपको पूछा गया है पोटेशियम सल्फेट, मतलब के टू एस ओ फोर, तो के टू एस ओ फोर में सल्फर की मात्रा कितनी होती है, तो याद रखिए सत्रह चौवालीस। के टू एस ओ फोर की डायरेक्ट याद रखना सत्रह चौवालीस, मतलब इसमें सल्फर होता है सत्रह परसेंट और इसमें पोटेशियम होता है चौवालीस परसेंट, ठीक है, याद रख पाओगे। और पोटेशियम सल्फेट का प्रयोग मुख्यतः याद रखिए बागवानी फसलों के लिए किया जाता है। इसके लिए बागवानी मतलब हॉर्टिकल्चर वाली जितने भी मतलब जो फल वाली सब्जियां है, फल या सब्जियां है, उनके लिए इनका प्रयोग मुख्य तौर पर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे अब जिसमें आपको पूछा गया कि सल्फर आवरण युक्त यूरिया में नाइट्रोजन का प्रतिशत कितना होता है, तो याद रखिए सल्फर आवरण युक्त यूरिया, या फिर आपको मिल सकता है सल्फर लेपित यूरिया, तो सल्फर लेपित यूरिया या फिर जो कॉमन यूरिया होता है उसमें दोनों में सेम ही होता है। कितना होता है नाइट्रोजन, 46% होता है। कितना होता है, 46% होता है। यहाँ पर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि निम्न से कौन सी सांद्रित खाद है, तो सांद्रित खाद ठीक है, तो सांद्रित खाद अगर आपको पूछी जाए तो सबसे पहले यहाँ पर आपको इसका मतलब समझना होगा कि सांद्रित खाद किसे कहते हैं। तो याद रखिएगा, एक होती है स्थूल खाद, एक होती है सांद्रित खाद। तो स्थूल खाद का मतलब वे है कि आप ऐसी कौन सी खाद यूज़ करते हो जिसकी ज़्यादा मात्रा आप देते हो, मतलब आप टनों में दे देते हो, आप याद रखिएगा टनों में उसकी मात्रा दे देते हो, लेकिन उससे पोषक तत्व तो नाम मात्र के मिलते हैं, मतलब कम मात्रा में मिलेंगे। लेकिन इसके विपरीत अगर हम बात करेंगे, जैसे कि मान लीजिए आप रक्त चूर्ण का यूज़ कर रहे हो, आप कोई हड्डी का चूरा यूज़ कर रहे हो, ठीक है, तो ये क्या है, ये सभी याद रखिएगा क्या होती है, ये होती है सांद्रित। अब कैसे सर जी ये बताइए, तो याद रखिएगा आपने क्या ये देखा है कि रक्त चूर्ण कोई टनों में डाल रहा है? नहीं डाल रहा है, वो केजी में डालेगा, उसे जितनी रिक्वायरमेंट होगी उतना ही डालेगा। क्यों? क्योंकि याद रखिए इनकी मात्रा तो हम कम देते हैं, लेकिन इनसे जो मिलने वाले जो न्यूट्रिएंट है उनकी आसानी से पूर्ति हो जाती है। मतलब इनकी मात्रा कम देते हैं लेकिन इनसे जो पोषक तत्व होते हैं वो अधिक मिलते हैं। मात्रा कम, पोषक तत्व अधिक, तो ये होते हैं सांद्रित। और याद रखिए स्थूल में क्या करते हैं, मात्रा अधिक लेते हैं, ठीक है, लेकिन इनसे जो मिलने वाले पोषक तत्व है वो कम मात्रा में प्राप्त होता है। जैसे कि अच्छा खासा आप एग्जाम्पल याद रख सकते हो एफ I am, ठीक है, एफ I am मतलब फार्म यार्ड मटेरियल, गोबर की खाद जिसका प्रयोग हम एक महीने पहले करते हैं खेतों में। लेकिन महुआ की खली है जिसका प्रयोग साठ दिन पहले किया जाता है, क्योंकि यह आसानी से पच नहीं पाती है, मतलब वहाँ पर क्या है, ये आसानी से घुल नहीं पाती है, आसानी से ये घुलने नहीं पाती है, इसी के कारण इसका प्रयोग साठ दिन पहले किया जाता है। और गोबर की खाद का प्रयोग मुख्यतः एक महीने पहले किया जाता है, ठीक है। और जो आप वर्मी कंपोस्ट यूज़ करते हो तो इसका लगभग चौदह से इक्कीस दिन पहले ही हम यूज़ करते हैं, ज़्यादा दिन पहले यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन से कुछ जो कि आपको याद रखने होंगे। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ। आप कुछ राजस्थान जीके के हैं तो ये हम करेंगे नहीं, बस मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ। जब तक के लिए अच्छे से पढ़िए, अच्छे से रहिए।